हेलो कोई स्वेलकम बैक टो मैं न्यो वीडियो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम बीजी मैं बैटल कड़ाउन मॉवाइल इंडिया गेम पे अपने नाम को कैसे चेंज करेंगे मैं आपको यहां पर यह भी बताऊंगा कि हम रेनेम कार्ड कैसे लेंगे डी कार्ड जो होता है उसे हम कैसे लेंगी अपने नाम को किस तरीके से चेंज करेंगे और बहुत से लोग क्या करते हैं यह नाम लिखना जाते हैं लेकिन वो लिख नहीं पाते हैं प्रॉबलम आ याठीक है तो आज करके दिखाऊंगा तो आप इस वीडियो को पूरा एंट तक देखो वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ओर शेर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो आपको बेटल ग्राउंड मॉवाइल इंडिया पे नेम चेंज करने के लिए दोस्तों आपको रिनेम कार्ड लेन है ठीक है यहाँ पर देखो मैं दोस्तों आपको आइड़ी कार्ड दिखाता हूं अगर आपके पास ये वाला इहां पर देखो यह आईड़ी कार्ड है यह वाला आइडी कार्ड अगर आपके पास है तो आप बहुत makes only her अपने नाम को करोगे अगर नहीं है तो चलू मैं आ आजाता है कि आपको यहां पर क्लिक करना है अब जैसे यहां पर क्लिक करते हो उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर दोस्तों यहां पर पर क्लिक करना है यहां पर जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद थोरा सा स्कोल डाउन करके नीची आओगे तो आपको दोस्तों यहां पर ID कार्ड देखने को मिल जाता है देखो गाई जीए है ID card अगर आपको नाम चेंज करना है तो आपको ID card लेना होगा और यह ID card का price देख सकते हो यहाँ पर दोस्तो ID card लेने के लिए आपको 170 UC देना होगा यहाँ पर 180 दिखाई दे रहा है लेकिन 10 UC यहाँ पर discount में है इसलिए 170 UC यहाँ पर हमें pay करना है तब दोस्तों ID card ले सकते हैं अब लेने के लिए UC वाले option पर click कर दोगे यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर purchase का एक option मिलेगा इस पर आप click कर दोगे तो आप दोस्तों यहाँ पर ID card ले सकते हो आपको ID card मिल जाएगा अब ID card मिल जाएगा तो चलो नाम कैसे change करोगे मैं आपको वह बताता हूँ अब बहुत से लोग यहाँ पर stylish नाम लिखना चाहते हैं आपको एक ही वीडियो में दो तरह के दो trick में आपको बता दे रहा हूँ ठीक है तो ID card आप ले लिए उसके बाद नाम चेंज करने के लिए आपको यहीं पर click करना है और बहुत सो लोग क्या करते हैं कि stylish नाम जो है वो लिखते हैं तो stylish नाम वैसे आपके जो यह जी बोड है ठीक है टाइपिंग जी बोड उससे तो नहीं लिख पायता है लेकिन दोस्तो आप बेयोसाइट से उस stylish नाम को लेते हो ठीक है तो अगर बेयोसाइट से लेकि यहाँ पर डालोगे फिर भी दोस्तो आपका वो नाम save नहीं होने वाला है तो मैं आपको बताता हूँ कि आप stylish नाम कैसे लिखोगे stylish नाम लिखने के लिए कि दोस्तो आपको क्या करना है यहाँ पर देखो छोटा सा एक डॉट जैसा मिलेगा इस पर क्लिक करके यहाँ पर एक option आएगा rank वाला आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तो यहाँ से कौई भी एक stylish नाम आपको ले लेना है जैसे धेर सारे आपको यहां पे नाम मिल जाते हैं कोई एक नाम को हम select कर लेते हैं जैसे गाईस मेरे को यह वाला नाम अच्छा लग रहा है। मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं और यहां पर जो दोस्तो इसका ID है चलो हम ID पे आजाते हैं उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पे नाम जो है यहाँ पे copy कर लेना है हमने copy कर लिया back आजाते हैं ठीक है back आने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम inventory वाले option पे आएंगे और यह box वाला option यहाँ पे ID card पे क्लिक करेंगे और इसको use वाला option है इस पे क्लिक करके यहाँ पे नाम को जो है इंटर कर देंगे अब दोस्तों इसमें आप कुछ भी change करना चाहो तो वह आप कर सकते हो इस style जो है इसका वो छोर के ठीक है आप जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वी पी यहाँ पे और यह के आई एंजी वी पी किंग हमने ऐसे लिख लिए पूरा बरा में लिख लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से हमारा नाम आ चुका है ठीक है अब दोस्तों हम इस नाम को सेव करने के लिए ओके कर देंगे तो हमारा जो नाम है वो सेव हो जाएगा तो गाइस इस तरीके से बी जी एम आई पे हम नाम को चेंज करते हैं रिनेम कार्ड को लेके और वो भी यह श्टाइल में अगर आप नॉर्मल में भी लिखना चाहो तो नॉर्मल में भी बहुत ही असानी से लिख सकते हो आपको यह वीडियो कैसी लगी आप मुझे नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बता देना वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेट करके चैनल को सब्सक्राइब करना इस वीडियो में इतना है मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक लिए जय हिंद जय भारत